अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज मैं लेकर आई हूँ आप सभी के साथ में चिकन की एक बहुत ही मज़े की रेसिपी, जिसे आप लाजमी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए इसे कैसे बनाना है बिना देर के वे सीख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें लेना है कुछ गरम मसाला, जिसके लिए मैंने साबुत ज़ीरा एक बड़े चम्मच लिया है। साथ ही इसमें हमें एक बड़े चम्मच धनिया के बीज लेने हैं। इसी के साथ हमें इसमें काली मिर्च लेनी है एक छोटे चम्मच। अब इसमें हमें शाही ज़ीरा भी लेना है, जो कि हमें एक छोटे चम्मच लेना है। अब इसमें हमें लेना है पाँच छः हरी इलायची के दाने। साथ ही इसमें दखनी मिर्चें हमें आधे छोटे चम्मच डालनी है। यहाँ पे काले मिर्च और दखनी मिर्च दोनों ही इस्तेमाल होगा और दोनों का अलग अलग डिफरेंट फ्लेवर होता है। अगर दखनी मिर्चें नहीं मिले आपको तो आप काले मिर्च सिर्फ ले सकते हो। इसी के साथ हमें इसमें दो लाल सूखी मिर्च डालनी है, जो कि थोड़ी तेज़ है इसलिए मैं दो ही डाल रही हूँ। साथ ही इसमें जावित्री का फूल डालना है, दालचीनी के टुकड़े हमें डालने हैं। मैंने छोटे छोटे टुकड़े तीन चार पीस डाले हैं। और अब हमें कसूरी मेथी डालना है, जो कि पत्ते होते हैं ना, वो डाल दीजिएगा। और ये आपका जो है तंदूरी कढ़ाई मसाला बन गया है। तो अभी इसे ना आपको थोड़ा सा रोस्ट कर लेना है, जिसकी वजह से ये मसालों में बहुत अच्छी खुशबू आ जाती है। ये थोड़े क्रिस्पी हो जाते हैं और जब ये ग्राइंड होंगे ना तो बहुत अच्छा पाउडर बनेगा। तो यहाँ पे हमें ना भीनी भीनी खुशबू आने तक इसे रोस्ट कर लेना है, तकरीबन आधे से एक मिनट। तो ये मसाले को डाल कर ना आप ये कढ़ाई ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत उम्दा बनेगी। मसाला तैयार है, इसे ग्राइंड कर लेते हैं। और अब हमें लेना है चिकन, जो कि मैंने विद बोन लिया है। तकरीबन मैंने यहाँ पे 750 ग्राम चिकन लिया है। और इस तरह से चिकन के जो बड़े पार्चे हैं उनमें मैंने कट्स लगा दिया है, जिससे नमक मिर्च मसालों का फ्लेवर अंदर तक जाएगा। अब इसमें हमें कुछ मसाले डालने हैं। तो सबसे पहले मैं इसमें एक छोटे चम्मच मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ। यहाँ पे आप चाहे तो कश्मीरी मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। और अब इसमें हमें आधे छोटे चम्मच हल्दी पाउडर डालना है फ्रेंड्स। और इसी के साथ इसमें हमें नमक डालनी है, जो कि आपको हस्ब ज़रूरत डालना होगा टेस्ट के हिसाब से। मैंने एक बड़े चम्मच डाला है। अब इसमें हमें डालना है भुना और कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर एक छोटे चम्मच। तो ज़ीरा हल्का सा ना भुना हुआ होना चाहिए तो ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आता है। अब इसमें हमें दो टीस्पून लहसुन अदरक की पेस्ट डालनी है और हाफ़ कप तकरीबन मैंने यहाँ पे हंड्रेड ग्राम दही डाली है। दही जो कि ज़्यादा खट्टी नहीं है। अभी यहाँ पे हमें क्या करना है, चिकन में ये सारे जो मसाले हैं वो अच्छे से लगा देने हैं। तो हाथों से लगाइएगा मसाला। और जो मैंने बताया कि चिकन में कट्स लगाए हुए हैं तो मसाला अच्छे से रब करें जिससे वो अंदर तक जाए और चिकन कहीं पर से फीका नहीं लगे, मज़े का लगे। तो यहाँ पे चिकन हमारा मैरिनेट होने को रेडी है, साइड पे रख देते हैं इसे। तो अब चलें हम कढ़ाई बनाना शुरू करते हैं, जिसके लिए हमें कढ़ाई में तेल ले लिया है, जो कि सरसों का तेल मैंने डाला है। और अब इसमें मैंने हरी मिर्चें डालनी है। तो यहाँ पे मैंने फ्रेंड्स दो तरह की मिर्चें डाली हैं, जो कि एक अचारी मिर्चें हैं और एक नॉर्मल रेगुलर मिर्च है, जिनमें मैंने स्लिट लगा दिया है। और अब इनमें हमें इसको फ्राई कर लेना है। इस तरह से मिर्चों का कलर चेंज होने तक हमें इसे भूनते रहना है।
हल्का सा गोल्डन फ्राई कर लेना है। इस तरह से क्या होता है ना कि मिर्चों का एक अच्छा फ्लेवर इस ऑयल में रिलीज़ हो जाता है, जिसकी वजह से ये तंदूरी चिकन कढ़ाई बहुत ज़्यादा मज़े की उम्दा बनकर तैयार होती है। और आपको जो एक टेस्ट और फ्लेवर मिलेगा ना, वो बिल्कुल डिफरेंट एंड यूनिक मिलेगा। तो बेशक ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को, इस तरह से एक बार बना कर देखें। यहाँ पे देखिए मिर्चें फ्राई हो गई हैं, इन्हें निकाल कर साइड पे कर लेते हैं। और जो हमारा तेल था इसमें ना, इसी में अच्छे से हमें इसको फिर से हीट कर लेना है। और अब लहसुन अदरक की पेस्ट डालनी है, जो कि मैं डेढ़ चम्मच डाल रही हूँ। यहाँ पे लहसुन अदरक को इसी तेल में हमें फ्राई कर लेना है और यहाँ पे बहुत प्यारी सी खुशबू उठने लगी है फ्रेंड्स, क्योंकि मिर्च वो मिर्चों वाला तेल है ये और साथ ही अदरक लहसुन भी इसी में जाकर भुनेगा। तो अदरक लहसुन के दानेदार होने तक हमें इसे लगातार भून लेना है एक से दो मिनट तक। जैसे ही अदरक लहसुन का मसाला भुन जाता है, इसमें हमें टमाटो पल्प ऐड करना है, जो कि मैंने दो लार्ज पके हुए टमाटर को ग्राइंड कर कर बना लिया है, फ्रेश पेस्ट है ये, और अब इसे हमें लगातार भून लेना है। इस तरह से मिलाते रहें जिससे जो टमाटर है ना अपना पानी छोड़ना शुरू करेगा तो फ्लेम लगातार हाई रखिएगा और हाई फ्लेम पे इसे भूनते रहिएगा। तो इसी टाइम पे हमें इसमें कुछ मसाले डालने हैं, जिसमें मैं कश्मीरी मिर्च पाउडर डाल रही हूँ यहाँ पे मसालों के लिए। इसी के साथ मैं इसमें नमक डालूँगी। नमक मैं थोड़ा डाल रही हूँ क्योंकि पहले हमने चिकन को मैरिनेट करते टाइम नमक काफ़ी डाला है। अब यहाँ पे हमें ना ये मसाला अच्छे से मिला लेना है, भून लेना है। मिर्ची की वजह से कलर देखें बहुत प्यारा आ गया है और बेसिकली ग्रेवी का कलर इसी तरह का होगा। इसीलिए आप कश्मीरी मिर्च ही यूज़ कीजिएगा क्योंकि बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। प्लस हम इसमें हरी मिर्चें भी यूज़ कर रहे हैं तो कहीं ज़्यादा तीखा नहीं हो जाए। अभी यहाँ पे देखें मसाले को हमें टमाटर का मसाला अच्छे से भून लेना है जब तक ऑयल सेपरेट नहीं होता और यहाँ पे हल्का हल्का ऑयल सेपरेट होता हुआ नज़र आने लगा है तो तकरीबन आपको पाँच से छः मिनट टोटल के लग जाते हैं टमाटर को भूनते हुए। तो टमाटर का मसाला अच्छे से जब भुनेगा फ्रेंड्स तभी आपकी जो कढ़ाई है ना वो बहुत ज़्यादा मज़े की बनेगी, उम्दा लगेगी। देखिए ये अच्छे से मसाला भुन चुका है, ऑयल पूरा पूरा सेपरेट होता हुआ नज़र आ रहा है और थोड़ी अच्छी खुशबू भी आने लगी है भुनने के मसाले की। तो इस पॉइंट पर हमें हमारा मैरिनेट कर कर रखा हुआ सारा चिकन इसमें ट्रांसफ़र कर देना है। ये देखें इस तरह से डाल देना है, कितने अच्छे से कोट हुआ हुआ है मसाला और बेसिकली चिकन हमारा बहुत अच्छा मैरिनेट होकर टेंडर भी हो गया होगा। तो इस पॉइंट पे हमें टमाटर के भुने हुए मसाले में ये चिकन शामिल कर देना है और इसे लगातार अच्छे से मिलाकर भून लेना है। तो स्टार्टिंग में फिर से आपको फ्लेम हाई रखनी है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चर निकलेगा, चिकन के जूसेस रिलीज़ होंगे, इसीलिए आप फ्लेम हाई रखें और मसाले के साथ में चिकन को भूनते रहिए। यहाँ पे जब ये पूरा मुकम्मल तरह से भुन जाता है, मिल जाता है तो आप इसकी लिड लगा दें और पंद्रह बीस मिनट के लिए मीडियम हाई फ्लेम पे कुक करते रहें। चाहे तो आप बीच में लिड हटाकर चेक भी कर सकते हैं। जैसे कि मैंने पाँच छः मिनट बाद में लिड हटाया है और यहाँ पे देखिए चिकन गलना शुरू हो गया है। तो इस पॉइंट पे हमें इसको एक स्टर दे देना है जिससे हमारी जो चिकन है ना वो प्रॉपर तरह से गल पाए, इसके अंदर फ्लेवर्स भी आ पाए ग्रेवी का। और आप देख सकते हैं काफ़ी सारा मॉइस्चर निकल आया है। दही का भी पानी है, चिकन के जूसेज हैं, जो कि इसी में अब ये चिकन पूरा कुक होगा एंड तक। तो अभी फिर से हमें लिड लगा देनी है और इसी तरह से कुक करना है बाकी के सात आठ मिनट और।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, ऑल टुगेदर अठारह बीस मिनट हो गए हैं और हमारा चिकन मज़े से कुक हो रहा है। एंड में यहाँ पे फ्लेम हाई करी मैंने और इसको भुनाई करनी है। तो यहाँ पे पूरा गल चुका है ये। तो इसी पॉइंट पे आपको याद होगा कि मैंने ये जो मसाला बना कर रखा था ना, ये खुशबूदार हमारा कढ़ाई मसाला है जो कि हम हमारी रेसिपी में यूज़ करेंगे, जो कि मैंने पूरा मेजरमेंट से बनाया है। तो ये तकरीबन दो बड़े चम्मच हमारा मसाला है, जो कि जब ये चिकन यहाँ पर इस स्टेज पर आ गया है, हाफ़ डन होने पे चला है, बस भुनाई बाकी है, तो इस पे हमें यहाँ पे डाल देना है। तो पूरा मैंने मसाला दो बड़े चम्मच डाल दिया है। अगर आपको लगे कि ये ज़्यादा बन गया मसाला तो आप चाहे तो एक आध चम्मच आधा बचा भी सकते हैं और किसी भी डिश में आप डाल सकते हैं, जो कि आप चिकन की नई ग्रेवी या करी बनाएंगे या फिर एक ईजी चटपटा चिकन बनाएंगे उसमें भी डाल सकते हैं, मज़े का बनेगा और टेस्ट इन्हांस हो जाएगा। अभी हमें लगातार भूनते हुए चिकन को हमारे कुक कर लेना और ये देखें बहुत ही अच्छी सी ग्रेवी हो गई है और इसे हमें लगातार मिलाते जाना है। तो ये जो चिकन कढ़ाई है ना फ्रेंड्स, तंदूरी रोटी, बटर रोटी, पराठे, रोटी वगैरह के साथ में खाने के लिए बिल्कुल परफेक्ट है, क्योंकि इसमें अच्छी सी ग्रेवी भी होती है और चिकन में बहुत अच्छा फ्लेवर होता है। तो यहाँ पे देखें इस तरह का जब ये भुनते हुए कलर आ गया है तो हमें हमारी जो तली हुई मिर्चें हैं ना वो इसमें डाल देनी है। तो आपको तो पता ही होगा फ्रेंड्स कि तली हुई मिर्चें कितनी चटपटी होती हैं और जब अगर हम इस तरह की कढ़ाई बनाकर इसमें डालेंगे तो मज़ा और भी ज़्यादा डबल हो जाएगा। साथ ही इसमें जिंजर जूलियन और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालें और दो मिनट तक इसे लो फ्लेम पे सिमर कुक कर लें। इससे क्या होगा ना, एक अच्छी सी खुशबू अरोमा आ जाएगा इसके अंदर और बहुत ही मज़े की चिकन बनकर तैयार होगी। तो अगर आप एक ही तरह के रोज़ रोज़ चिकन की रेसिपी खाकर बोर हो गए तो आपके लिए बस मैं लेकर आई हूँ एक नए तरह की चिकन की अमेजिंग रेसिपी, जिसको आपने देखा बनाना कितना आसान है, बहुत ही ईजी रेसिपी है, कोई प्याज वगैरह नहीं डल रहा है इसमें, फिर भी इतनी अच्छी ग्रेवी बनती है और बहुत ही टेस्टी delicious जूसी सा चिकन बनता है, सॉफ्ट एंड मॉइस्ट होता है ग्रेवी के साथ में। अब इसमें हम एक टच दे रहे हैं जो कि तंदूरी टच है। इसके लिए मैंने चारकोल बर्न किया है, इसके ऊपर मैं दो तीन बूंद तेल टपका दे रही हूँ और यहाँ पे देखें लिड लगाकर स्मोक बनने दीजिए इसमें। जब ये स्मोक बनेगा ना उसके अंदर अंदर तक रेशे रेशे में चिकन के फ्लेवर जाएगा और उफ कमाल की चिकन बनकर तैयार होगी। एक बार फ्रेंड्स मेरे कहने पे यह रेसिपी आप डेफिनेटली ज़रूर ट्राई करें, बहुत अच्छी बनती है। मैंने हाईवे कढ़ाई की रेसिपी भी दी है फ्रेंड्स, अगर आप चाहें तो वो भी जाकर चेक कर सकते हैं। साथ ही ये जो तंदूरी चिकन कढ़ाई है ना बहुत ज़्यादा मज़े की है, एक बार तो प्लीज़ आप लाजमी ट्राई कीजिएगा और कैसी बनी मुझे ज़रूर बताइएगा। जैसा कि मैंने आपको बताया, आप इसे रोटी चाहे तो राइस के साथ में भी खा सकते हैं, क्योंकि इतनी अच्छी ग्रेवी होती है ना कि आप खा सकोगे राइस के साथ में भी, चाहे तो तंदूरी रोटी, बटर रोटी, पराठा या घर की रुमाली रोटी में भी आप इसे खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी और आप, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स प्लीज़ एक बार इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और अपने प्लीज़ वैल्यूएबल फीडबैक हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहता है फ्रेंड्स, तो अपने प्यारे प्यारे फीडबैक ज़रूर दीजिए। कोई रेसिपी रिक्वेस्ट है तो मुझे बताइए, मैं जल्द ही पूरी करने की ज़रूर कोशिश करूँगी। इसी के साथ प्लीज़ अगर रेसिपी अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, चैनल पर मेरे नए हैं सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और धमाकेदार रेसिपी के लिए प्लीज़ बेल नोटिफिकेशन का आइकन ज़रूर क्लिक कीजिएगा। तो चलें फिर अपना और अपनी फैमिली का रखें बहुत सारा ख्याल। मैं एक नई धमाकेदार रेसिपी के साथ मिलूंगी।
अपना और अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, खुश रहिए, प्यार बांटिए, अच्छा खाइए, हेल्दी रहिए। अल्लाह हाफिज़।